हेलो व्यूअर्स, आप सभी के फेवरेट ऑडियो आर्टिकल प्रोग्राम में एक बार फिर से आपका स्वागत है और मैं हूं आतिफा। तो आज का हमारा ये आर्टिकल द इंडियन एक्सप्रेस में प्रकाशित लेख what is the impact of air pollution on economic growth के सारांश पर आधारित है। इसमें टीम दृष्टि के इनपुट्स भी शामिल हैं और साथ ही ये सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र तीन के पर्यावरण खंड से जुड़ा हुआ है। तो चलिए आज के आर्टिकल की शुरुआत करते हैं। जलवायु के साथ आर्थिक विकास का संबंध सदियों पुराना है। आर्थिक विकास की नींव कृषि और शिकार आधारित रखी गई थी। इन दोनों ही आर्थिक कार्यों में जलवायु और मौसम की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। कालांतर में सभ्यता और संस्कृति के उड़ान भरने के कारण हमारे आर्थिक क्रियाकलापों में तेजी आई और इस तेजी का सबसे ज्यादा भुगतान हमारे पर्यावरण को करना पड़ा। तमाम प्राकृतिक संसाधनों को मानव ने अपनी तुच्छ इच्छा पूर्ति की बलिवेदी पर चढ़ाना शुरू कर दिया। संसाधनों के लगातार दोहन का नतीजा ये हुआ कि समूचा विश्व जलवायु परिवर्तन और प्रदूषण की दोहरी मार झेलने को मजबूर हो गया और इन दोनों का नकारात्मक प्रभाव मानव जीवन के लगभग सभी पहलुओं पर देखा गया। हालांकि इसका असर आर्थिक और स्वास्थ्य संबंधी पहलुओं पर कुछ ज्यादा ही देखा गया। इनमें आर्थिक प्रभाव की अगर बात करें तो कृषि को इसने अत्यंत गहराई से प्रभावित किया। अल नीनो ला नीनो के कारण कृषि और उससे जुड़ी गतिविधियों पर पड़ने वाले प्रभावों से हमें हर साल रूबरू होना पड़ता है। गौरतलब है कि ये दोनों ही मौसमी गतिविधियां काफी हद तक जलवायु की स्वच्छता से परिचालित होती हैं। हालांकि दिलचस्प बात यह है कि जलवायु के कारण आर्थिक विकास पर पड़ने वाले प्रभावों को कृषि से इतर गतिविधियों पर भी देखा जा रहा है। दरअसल भारतीय रिज़र्व बैंक के आर्थिक और नीति अनुसंधान विभाग ने मुद्रा और वित्त 2022-23 पर अपनी एक नवीनतम रिपोर्ट में कहा कि जलवायु परिवर्तन और प्रदूषण के कारण 2030 तक भारत की GDP में 4.5 प्रतिशत तक की गिरावट देखी जा सकती है। प्रदूषण से संबंधित नकारात्मक प्रभाव को लगभग हर साल दिल्ली में छाई रहने वाली धुंध के रूप में भी देखा जा सकता है। नए शोध ने प्रदूषण से जुड़े कई सवालों को जन्म दे दिया है। इससे जुड़ा पहला सवाल ये है कि प्रदूषण को लेकर आखिर ये रिपोर्ट क्या कहती है, साथ ही पर्यावरण प्रदूषण के साथ आर्थिक संबंधों की पृष्ठभूमि क्या है। इसके अलावा एक तीसरा सवाल ये भी है कि पर्यावरण प्रदूषण के कारण मानवीय स्वास्थ्य पर आखिर क्या प्रभाव पड़ता है।
तो चलिए सबसे पहले अपने पहले सवाल प्रदूषण को लेकर रिपोर्ट की मुख्य बातों को जान लेते हैं। तो दरअसल जलवायु परिवर्तन और प्रदूषण को लेकर हालिया परिणाम इस वैश्विक समस्या से जुड़े नए पहलुओं को उजागर करते हैं। असल में अभी तक ये समझा जाता था कि जलवायु परिवर्तन और प्रदूषण का ताल्लुक कृषि और स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं तक ही है, लेकिन ये शोध एक कदम आगे बढ़कर इसके आर्थिक प्रभावों पर विस्तार से प्रकाश डालता है। रिपोर्ट के मुताबिक प्रदूषण के कारण प्रति व्यक्ति आय में कमी आती है और जिसका सीधा प्रभाव सकल घरेलू उत्पाद में नकारात्मक रूप से देखा जा सकता है। साथ ही रिपोर्ट में प्रदूषण की वृद्धि से इसका सीधा और स्पष्ट प्रभाव श्रमिक वर्ग पर बताया गया है। अब अगर श्रमिक वर्ग पर पड़ने वाले प्रभावों की बात करें तो इससे उनके उत्पादन क्षमता में कमी तो आती ही है। इसके अलावा सेवा क्षेत्र में उपभोक्ता वर्ग की अनुपस्थिति के रूप में भी इसे देखा जा रहा है। रिपोर्ट में जलवायु परिवर्तन के कारण होने वाले नुकसान पर भी प्रकाश डाला गया है। इसके तहत वैश्विक तापन के कारण पड़ने वाली अत्यधिक गर्मी और आर्द्रता को शामिल किया गया है। रिपोर्ट में ये स्पष्ट रूप से बताया गया है कि इसके कारण श्रम के घंटों की हानि होती है और श्रम के घंटों की हानि का दुष्प्रभाव भारत की GDP पर पड़ने की आशंका जताई गई है। ये दुष्प्रभाव 2030 तक 4.5% तक की GDP में गिरावट के रूप में बताया गया है। इसके अलावा अगर प्रमुख विनिर्माण और सेवा केंद्रों में प्रदूषण के वार्षिक चक्रों के प्रभाव को इस अनुमान में जोड़ने पर GDP की आर्थिक उत्पादकता पर गिरावट कहीं अधिक होने का भी अंदेशा जताया गया है। तो इस तरह देखा जाए तो इस रिपोर्ट में प्रदूषण और जलवायु परिवर्तन के कारण भारत की आर्थिक स्थिति में गिरावट का अनुमान लगाया गया है। हालांकि ये कोई पहली रिपोर्ट नहीं है जिसमें इन दोनों समस्याओं का प्रभाव भारत की आर्थिक स्थिति पर पड़ने का अंदेशा लगाया गया है, बल्कि इससे पहले भी साल 2021 में द लैंसेट प्लेनेटरी हेल्थ द्वारा एक रिपोर्ट जारी की गई थी जिसमें भारत की आर्थिक स्थिति पर वायु प्रदूषण के प्रत्यक्ष प्रभावों का अध्ययन किया गया था। इस रिपोर्ट में प्रदूषण के कारण राज्यों के सकल घरेलू उत्पाद पर पड़ने वाले प्रभावों का विस्तृत अध्ययन किया गया था। आपको बता दें कि इसमें आनुपातिक रूप से राज्यों के मध्य आर्थिक नुकसान में बड़ा अंतर देखा गया था। राज्यवार ये भिन्नता शून्य दशमलव छह सात प्रतिशत से दो दशमलव एक पाँच प्रतिशत तक थी। इसके अलावा इस रिपोर्ट से जुड़ी एक दिलचस्प बात ये थी कि प्रदूषण और जलवायु परिवर्तन से सर्वाधिक प्रभावित प्रति व्यक्ति निम्न GDP वाले राज्य जैसे उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में देखा गया था। तो इस प्रकार कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो रिपोर्ट में प्रदूषण और जलवायु परिवर्तन का भारत की आर्थिक स्थिति पर व्यापक प्रभाव दिखाया गया है।
चलिए, अब जब हमने रिपोर्ट की मुख्य बातों को जान लिया है तो अब पर्यावरण प्रदूषण के साथ आर्थिक संबंधों की पृष्ठभूमि को भी जरा समझ लेते हैं। दरअसल पर्यावरण प्रदूषण के आर्थिक विकास पर पड़ने वाले संबंधों का इतिहास 1970 के दशक से आरंभ होता है। ये अपने आरंभ से ही एक वैश्विक चिंता का विषय रहा है। गौरतलब है कि इन दोनों के मध्य संबंधों को स्थापित करने की दिशा में ग्रॉसमैन और क्रुएगर का प्रयास महत्वपूर्ण माना जाता है। दरअसल इन्होंने पर्यावरण कुजनेट कर्व सिद्धांत दिया था, जिसके मुताबिक आय स्तर और पर्यावरण में गिरावट के बीच एक उल्टा यू आकार का संबंध होता है। इस सिद्धांत के मुताबिक पहले चरण में आर्थिक विकास पर्यावरणीय गिरावट से बहुत हद तक प्रभावित होता है। साथ ही इस स्तर पर आर्थिक विकास के निचले पायदान के देशों में औद्योगिक गतिविधि में वृद्धि से ऊर्जा गहन उत्पादन में वृद्धि और प्रदूषक उत्सर्जन में वृद्धि होती है। हालाँकि बाद में सेवाओं और ज्ञान आधारित प्रौद्योगिकी के विकास के साथ उत्पादन के पैटर्न में बदलाव के कारण पर्यावरणीय गिरावट की प्रवृत्ति धीरे धीरे कम होती जाती है। हालाँकि इसमें सख्त पर्यावरणीय नियमों के साथ साथ पर्यावरण जागरूकता की भी अहम भूमिका होती है। इन सब के अलावा अध्ययन में आर्थिक विकास के कारण पड़ने वाले पर्यावरणीय प्रभाव को भी बताया गया कि आर्थिक विकास तीन अलग अलग चैनलों के माध्यम से पर्यावरण वेलफेयर को प्रभावित कर सकता है। और ये तीन चैनल हैं, स्केल प्रभाव, संरचना प्रभाव और तकनीक प्रभाव। तो कुल मिलाकर इन तीनों ही पैमानों का सार है कि आर्थिक पैमाने के बढ़ने से पर्यावरण प्रदूषण में आनुपातिक वृद्धि होती है। साथ ही औद्योगिक संरचना में बदलाव से प्रदूषण की तीव्रता में कमी आती है। इन दोनों ही बदलावों के कारण आर्थिक वृद्धि तकनीकी प्रगति का कारण बनती है, जिसके माध्यम से गंदी और अप्रचलित प्रौद्योगिकियों को उन्नत और स्वच्छ प्रौद्योगिकियों द्वारा प्रतिस्थापित किया जाता है, जो पर्यावरण की गुणवत्ता में सुधार करती हैं। तो इस तरह कुल मिलाकर देखा जाए तो पर्यावरण प्रदूषण का आर्थिक विकास पर पड़ने वाले प्रभावों का काफ़ी विस्तृत अध्ययन किया गया है। चलिए अब इतना सब जानने के बाद देखते हैं कि कैसे पर्यावरण प्रदूषण मानवीय स्वास्थ्य पर प्रभाव डालता है। दरअसल WHO के मुताबिक वायु प्रदूषण एक बड़ा और गंभीर सार्वजनिक स्वास्थ्य खतरा है। इसके अनुसार प्रदूषित हवा में सूक्ष्म कणों के संपर्क में आने से हर साल लगभग सात मिलियन लोगों की मृत्यु हो जाती है। ये मृत्यु स्ट्रोक, हृदय रोग, फेफड़ों के कैंसर, क्रोनिक प्रतिरोधी फुफ्फुसीय रोगों और निमोनिया सहित श्वसन संक्रमण जैसी बीमारियों के कारण होती है। अब अगर मृत्यु के लिए जिम्मेदार वायु प्रदूषकों की बात करें तो particulate matter, carbon monoxide, ozone, nitrogen dioxide और सल्फ़र डाइऑक्साइड शामिल हैं। ये सभी वायु प्रदूषक आर्थिक विकास के इंजन माने जाने वाले उद्योग, परिवहन, कोयला बिजली संयंत्र और घरेलू ईंधन से उत्पन्न होते हैं। चिंताजनक दर से बढ़ रहा वायु प्रदूषण अर्थव्यवस्थाओं और लोगों के जीवन की गुणवत्ता को प्रभावित करता है।
ये महिलाओं, नवजात शिशुओं और छोटे बच्चों पर प्रतिकूल प्रभाव डालता है। अब इसे अगर भारतीय परिदृश्य में बात करें तो वायु प्रदूषण का भारतीयों पर बढ़ते कहर का आलम यह है कि आंकड़ों के लिहाज से साल 2016 में स्ट्रोक, हृदय रोग, फेफड़ों के कैंसर और पुराने श्वसन रोगों के कारण अनुमानतः सत्रह लाख पिचानवे हजार एक सौ इक्यासी मौतों के लिए ये जिम्मेदार था। हालाँकि वायु प्रदूषण जैसी समस्या से निपटने के लिए सरकार काफी गंभीर दिखाई देती है और इस समस्या से निपटने के लिए तमाम पहलें शुरू की गई हैं। इस दिशा में की गई एक महत्वपूर्ण पहल राष्ट्रीय बहुक्षेत्रीय कार्य योजना को विकसित करना है। इसके अलावा इस समस्या को हल करने के लिए राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम जैसी नीतियां भी बनाई गई हैं। गौरतलब है कि इस कार्य योजना का मकसद देश को अगले पांच वर्षों में 102 प्रदूषित शहरों की वायु को स्वच्छ करना है। इसके तहत साल 2017 को आधार वर्ष मानते हुए वायु में मौजूद पीएम 2.5 और पीएम 10 पार्टिकल्स को 20 से 30 फीसदी तक कम करने का अनुमानित राष्ट्रीय लक्ष्य रखा गया है। इन सब के अलावा घरेलू स्तर पर इस समस्या से निजात पाने के लिए हाशिए पर रहने वाले वर्गों तक घरेलू स्तर पर एलपीजी जैसे स्वच्छ ऊर्जा विकल्पों की पहुंच में सुधार के लिए प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना जैसे कार्यक्रम लागू किए गए हैं। तो इस तरह हम देख सकते हैं कि वायु प्रदूषण के कारण आम भारतीयों का जीवन बुरी तरह प्रभावित हो रहा है। हालाँकि सरकार ने इस चुनौती से निपटने के लिए कई प्रयास भी किए हैं, लेकिन अभी तक कुछ खास हासिल हुआ हो ऐसा दिखाई नहीं देता है। चलिए अब इन सब परिस्थितियों और समस्याओं के बीच देख लेते हैं कि आगे की राह क्या हो सकती है। तो जैसा कि हम भली-भांति समझते हैं कि जलवायु परिवर्तन और पर्यावरण प्रदूषण एक वैश्विक समस्या बन चुकी है और इसके कारण भारत की आर्थिक स्थिति पर पड़ने वाले प्रभाव संबंधी रिजर्व बैंक का आकलन अति महत्वपूर्ण है। इसमें दी गई चेतावनी, मसलन श्रम के घंटों की हानि का दुष्प्रभाव भारत की जीडीपी पर पड़ना और 2030 तक 4.5 प्रतिशत तक की जीडीपी में गिरावट काफी गंभीर प्रकृति के हैं। ऐसे में सरकार को इस चुनौती से निपटने के लिए सचेत होने की जरूरत है। हालाँकि सरकार ने इस चुनौती से निपटने के लिए कई प्रयास भी किए हैं, लेकिन रिजर्व बैंक का आकलन और कई शहरों में मौजूद प्रदूषण और वायु गुणवत्ता के स्तर को देखते हुए इससे निपटने के लिए त्वरित और ठोस कदमों की जरूरत है। प्रदूषण से निपटने के लिए जनभागीदारी भी बहुत जरूरी है, क्योंकि जब तक लोगों को जागरूक नहीं किया जाएगा, सरकार के ये प्रयास कारगर साबित नहीं होंगे। पर्यावरण मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम इस दिशा में की गई एक सकारात्मक पहल है। इस पहल को और सटीकता से लागू करने के लिए सरकार को दृढ़ इच्छा शक्ति का परिचय देने की जरूरत है। ऐसे में उम्मीद की जानी चाहिए कि इस दिशा में किए गए प्रयास सार्थक होंगे। तो चलिए चर्चा को विराम देते हुए नोट कर लेते हैं आज का सवाल।
किसी देश की अर्थव्यवस्था पर पर्यावरण प्रदूषण का प्रभाव कैसे पड़ता है, समीक्षा कीजिए। तो व्यूअर्स, आज के एपिसोड में इतना ही। एपिसोड आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। मिलेंगे अगले कार्यक्रम में किसी और खास विषय के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।